सो, अब हमने डिस्कस करना है adrenal gland को। आपकी किडनी के ऊपर, लेफ़्ट किडनी के ऊपर भी एक होता है और राइट किडनी के ऊपर भी होता है एक ऐसा ऑर्गन या ऐसा ग्लैंड जिसको हम adrenal gland कहते हैं। तो adrenal gland की लोकेशन कहाँ है? आपकी किडनी के ऊपर adrenal gland मौजूद है। एड का मतलब होता है एडिशनली और या फिर और रीनल का मतलब है किडनी, यानी कि किडनी के ऊपर या किडनी के अंदर एडिशनली एक ग्लैंड मौजूद है जिसको हम adrenal gland कहते हैं। जो adrenal gland होता है, अगर हम उसको काट के देखें तो उसके दो पोर्शन नज़र आते हैं। अगर मैं उसको काटूँ तो वो ट्रायंगुलर होता है ऐसा, तो उसके अंदर एक पोर्शन होता है इस तरह और एक बाहर का ये पोर्शन होता है। तो अंदर का पोर्शन होता है, तो इनर पोर्शन होता है, उसको adrenal.medulla कहते हैं, ठीक है, adrenal.medulla. और जो आउटर पोर्शन होता है, ये वाला पोर्शन जो adrenal.medulla के बाहर बाहर है, इसको adrenal cortex कहते हैं। दो एड्रीनल, जो आपका adrenal gland है, इसके दो पार्ट हैं, adrenal.medulla और adrenal cortex. अगर हम adrenal.medulla को डिस्कस करें तो बेसिकली adrenal.medulla जो सेंट्रल पार्ट है वो दो हार्मोन्स रिलीज़ करता है। उन हार्मोन्स का नाम है एपिनेफ्रिन, जिसको एड्रीनालाइन भी कहते हैं, और नॉर एपिनेफ्रिन, जिसको नॉर एड्रीनालाइन भी कहते हैं। ये एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन ऐसे हार्मोन्स हैं जो उस वक्त रिलीज़ होते हैं जब आपकी body is activated by sympathetic nervous system. तो जब जब सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होगा उस वक्त आपकी बॉडी में आपका adrenal.medulla एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन रिलीज़ करेगा। जो एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन है ये बेसिकली आपके स्ट्रेस हार्मोन्स हैं, या क्योंकि सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम स्ट्रेस की कंडीशन में या फिर बहुत ज़्यादा बंदा जोशीला हो रहा है, ओवर एक्साइटेड है, या कोई बहुत ज़्यादा एक्टिविटी कर रहा है, रनिंग कर रहा है, या कोई भी हैवी एक्सरसाइज कर रहा है, तो उस वक्त उसकी बॉडी का जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम है वो एक्टिवेट हो जाता है। जब वो एक्टिवेट होता है तो उस वक्त एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन रिलीज़ हो जाते हैं adrenal.medulla से, ठीक है। तो ये स्ट्रेस हार्मोन्स भी, बल्कि स्ट्रेस हार्मोन नहीं, इनको हम flight and fly fight and flight response के हार्मोन कहते हैं। स्ट्रेस हार्मोन दूसरा है। तो adrenal.medulla से एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन रिलीज होते हैं उस कंडीशन में जब आपकी बॉडी is in fight और फ्लाइट रिस्पॉन्स दे रही है। फाइट यानी कि एग्रेसिव बिहेवियर है, तो एग्रेशन के अंदर भी सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है और वो एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन रिलीज करवाता है। और फ्लाइट यानी कि कोई आप ऐसी एक्टिविटी कर रहे हो जो बहुत ज़्यादा तेज़ है, फ्लाइट की तरह तेज़ है, तो उस कंडीशन में भी adrenal.medulla के अंदर से एपिनेफ्रिन और एपिनेफ्रिन रिलीज होते हैं, ठीक है। तो यानी अब सवाल आएगा कि adrenal.medulla कब एक्टिवेट होता है? जब सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक अलार्मिंग सिग्नल देता है आपके adrenal.medulla को, तो वो एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन को रिलीज़ कर देता है। अब जब दोनों रिलीज़ हो जाते हैं ना, तो ये प्रिपेयर करते हैं आपकी बॉडी को कि वो एक्सट्रीम एफर्ट्स के लिए तैयार हो जाए, ठीक है। जैसा कि आप, आप अगर आप भाग रहे हो या लड़ रहे हो तो आपकी हार्ट बीट या हार्ट रेट इंक्रीज़ कर जाता है। उस वक्त आपकी बॉडी में ब्लड प्रेशर भी बढ़ जाएगा, ठीक है। आपकी ब्रोंक्यूल्स, ये वो आर्टरीज होती हैं जो बेसिकली ये वो पैसेज वे होता है जो आपके लंग्स के अंदर हवा लेके जा रहा है। अब आप कोई हैवी काम कर रहे हो, लड़ रहे हो, तो आप तेज़ तेज़ी से सांस भी ले रहे होते हो, बिकॉज आपको ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। क्योंकि जब हम लड़ रहे होते हैं, कोई एग्रेसिव बिहेवियर कर रहे होते हैं, कोई भाग रहे होते हैं, एक्सरसाइज कर रहे होते हैं, उस वक्त आपकी बॉडी का सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है। तो वो उसके अंदर आपको ज़्यादा काम करने की ज़रूरत होती है, आपका मेटाबॉलिज्म तेज़ हो जाता है, तो उस वक्त आपके ब्रोंक्यूल्स भी डायलेट कर जाते हैं ताकि वो ज़्यादा रास्ता दे देंगे, एयर आराम से अंदर आ जाए, ठीक है। ब्लड ग्लूकोज भी क्या होता है, एलिवेशन इन ब्लड ग्लूकोज, यानी कि ब्लड ग्लूकोज भी बढ़ जाता है। जो रिड्यूस ब्लड फ्लो है वो स्किन के ऊपर, यानी कि अब आप लड़ रहे हो तो आपने सारा ब्लड जो भेजना है आपकी बॉडी के मेन ऑर्गन को भेजना है, ताकि आप ब्रेन को भेजो, ताकि आपका ब्रेन ज़्यादा सोचे। आप भेजते हो ज़्यादा ब्लड आपके हार्ट को, ताकि हार्ट ज़्यादा ब्लड को पंप करे। ज़्यादा आपने ब्लड भेजना होता है लंग्स को, ताकि लंग्स के अंदर उसकी ज़्यादा ऑक्सीजनेशन हो। यानी कि जो मेन काम आपने करने होते हैं ना, हार्ट, आपके लंग्स और आपका ब्रेन, इनको उस वक्त ज़्यादा ब्लड सप्लाई यानी कि ज़्यादा ऑक्सीजन, ज़्यादा ग्लूकोज की ज़रूरत होती है। तो जितनी भी आर्टरीज़ होती हैं जो ब्रेन में जाती हैं, जो आपके लंग के अंदर जाती हैं, जो आपके और इसके साथ साथ <coughs> ब्रेन, लंग और हार्ट के अंदर आर्टरीज जाती हैं, वो सारी डायलेट कर जाती हैं ताकि उनमें ज़्यादा से ज़्यादा ब्लड जाए। इसके साथ साथ वो सारी आर्टरीज़, वो सारे एरियाज़ बॉडी के जो आपके लिए ज़रूरी नहीं है, उनमें जो आर्टरीज़ होती हैं वो कॉन्स्ट्रिक्ट कर जाती हैं, वो कॉन्ट्रैक्ट कर जाती हैं। अब वो कौन सी आर्टरीज़ हैं? आपकी स्किन को आपको कोई फ़ायदा नहीं है कि उस वक्त आप ब्लड दे दो। अगर आप स्किन को ज़्यादा ब्लड दोगे तो ब्रेन को क्या दोगे, आप हार्ट को क्या दोगे? तो आप यानी कि वो आर्टरीज जो आपकी स्किन की तरफ ब्लड फ्लो लेके जाती हैं, वो उनके अंदर ब्लड फ्लो रिड्यूस हो जाता है। अब आप लड़ रहे हो तो उस वक्त आपको कोई यूरिन पास करने की आप सोचता भी कोई बंदा नहीं है क्या, या तो मुझे यूरिन करना है या डेफिकेट करना है, ठीक है ना। तो उसे वो फीसिस को पास आउट करना होता है, ना फिर उसे यूरिनेशन करनी होती है। ऑब्वियसली आपका जहन उस तरफ जाएगा ही नहीं, आप एग्रेशन में हो या कोई एक्साइटेड भी हो तो उस तरफ आप बिल्कुल आपका जहन जाता ही नहीं है, ठीक है। या फिर अगर आप लड़ रहे हो तो लड़ते लड़ते आप खाने के रुक तो नहीं जाओगे कि यार बाद में लड़ लेंगे, हम पहले कुछ खा लेते हैं। तो यानी कि ऐसे काम जो कि उस वक्त ज़रूरी नहीं होते वो सारे काम नहीं हो रहे होते। तो जो खाने का वो हज़म करने वाला काम है वो भी एक गैर ज़रूरी होता है उस वक्त। तो यानी कि आप जब आपका सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है तो आपकी डाइजेशन का प्रोसेस स्लो हो जाता है और यूरिनेशन, डेफिकेशन, ये सारे प्रोसेस इनहिबिट हो जाते हैं, ठीक है। यानी कि जो पैरासिम्पैथेटिक वाले सारे काम है ना, यूरिनेशन, डाइजेशन, ये सारा पैरासिम्पैथेटिक का काम है, जो सुकून वाले काम है वो सारे उस वक्त इनहिबिट हो जाते हैं, रुक जाते हैं, ठीक है।
तो ये तो डाइजेस्टिव ऑर्गन को भी कम जाता है। और increase blood flow to the heart and your muscle. हाँ, आप लड़ रहे हो तो आपकी मसल्स को ज़्यादा ब्लड की ज़रूरत है ताकि आप उनको यूज़ कर सको, तो मसल्स में भी ब्लड फ्लो ज़्यादा होता है। और जो एड्रीनल MEDULLA है it is activated by sympathetic nervous system, जो बॉडी को प्रिपेयर करता है टू कि वो रिस्पॉन्स करे इमरजेंसी सिचुएशन में, फाइट एंड फ्लाइट सिचुएशन में, ठीक है। ये सारे एड्रीनल MEDULLA का काम था और इतना ही था। अब डिस्कस करते हैं adrenal cortex को। जो हमारा एड्रीनल, अगर मैं इस तरह बनाऊँ हमारा ग्लैंड, तो जो, और यहाँ पर एड्रीनल MEDULLA मौजूद है, तो जो हमारा adrenal cortex है ना, उसकी तीन लेयर्स मौजूद होती हैं। आउटर लेयर होती है जोना ग्लोमेरू, हाँ, उसको जोना ग्लोमेरुलोसा कहते हैं, यानी कि जी एल ओ ग्लोमेरुलोसा, ठीक है, जोना ग्लोमेरुलोसा कहते हैं उसे। दूसरे को कहते हैं जोना फेसिकुलेटा, फेसिकुलेटा, ये मैं एक्स्ट्रा बात बता रहा हूँ बट आप याद रख लें, जोना ग्लोमेरुलोसा फेसिकुलेटा और है रेटिकुलरिस, जोना रेटिकुलर, यानी कि तीन जोन है। ऊपर वाला जोन है ग्लोमेरुलर जोन, नीचे उससे नीचे वाला आता है, ऊपर वाला है जी वाला ग्लोमेरुलर जोन, उससे नीचे आता है एफ वाला फेसिकुलर जोन, और नीचे आता है आर वाला रेटिकुलर जोन। तो adrenal cortex के बेसिकली फर्दर तीन, यानी एड्रीनल MEDULLA के दो पार्ट हैं, सॉरी adrenal gland के दो पार्ट हैं, adrenal cortex and adrenal medulla. और आपके adrenal cortex के फर्दर तीन जोन्स हैं, जो कि ग्लोमेरुलर जोन है, फेसिकुलेटा वाला जोन है और रेटिकुलरिस वाला जोन है। <clears throat> अब सवाल पैदा होता है adrenal cortex के इतने तीन जोन क्यों हैं? बिकॉज हर जोन के अंदर एक अलग हार्मोन बनता है, और आपने याद रखना है adrenal cortex के अंदर तीन मेन हार्मोन्स बनते हैं। जो आउटर जोन है, जो ग्लोमेरुलर जोन है, उसका काम होता है कि वो रिलीज़ करता है ग्लूकोकॉर्टिकॉइड वगैरह, बल्कि नहीं मिनरलोकॉर्टिकॉइड। तो ये ग्लोमेरुलर जोन है ना जी वाला, ये आपके मिनरल्स, मिनरलोकॉर्टिकॉइड कहते हैं, ऐसे हार्मोन रिलीज़ करता है जिनको हम मिनरलोकॉर्टिकॉइड कहते हैं। किसका काम है ये? आपका जोना ग्लोमेरु, जो आपका ग्लोमेरुलर जोन है उसका काम है। तो जो ग्लोमेरुलर जोन है वो क्या रिलीज़ करता है? मिनरलोकॉर्टिकॉइड रिलीज़ करता है। जो फेसिकुलेटा वाला जोन है वो रिलीज़ करता है ग्लूकोकॉर्टिकॉइड। मिनरलोकॉर्टिकॉइड कौन रिलीज कर रहा है? Glomerular zone. Glucocorticoid fasciculata. Reticularis का काम होता है एंड्रोजन, यानी कि जो मेल हार्मोन्स होते हैं, मेल सेक्स हार्मोन, वो रिलीज कर, यानी कि टेस्टोस्टेरोन वगैरह, वो किसका काम है? रेटिकुलरिस का जोन। तो जो तीन जोन है, तीनों का काम आपने याद रखना है कि जो ग्लूकोकॉर्टिकॉइड का रिली-, का जो रिलीज है, it is under control of adrenal cortex, but कौन सा पार्ट? जोना फेसिकुलेटा। जो मिनरलोकॉर्टिकॉइड है ये जी वाला, ठीक है, मिनरलोकॉर्टिकॉइड जो है वो जोना ग्लोमेरु, जोना ग्लोमेरुलोसा का काम है। और जो एंड्रोजन है ये काम है रेटिकुलर जोन का, ठीक है, एंड्रोजन जोना रेटिकुलरिस का काम है। ये तीन बा-, ये तीन हार्मोन्स हो गए। अब इन तीन हार्मोन्स के फंक्शन क्या है हम उसको डिस्कस करते हैं। अगर मैं स्टार्ट करूं, पहले हम स्टार्ट करते हैं ALDOSTERONE से।
ALDOSTERONE वो हार्मोन है जो रिलीज हो रहा, जिसको हम मिनरलोकॉर्टिकॉइड कहते थे। ALDOSTERONE एक ऐसा हार्मोन है जिसको मिनरलोकॉर्टिकॉइड कहते हैं। कॉर्टिकॉइड बिकॉज वो आपके adrenal cortex से रिलीज हो रहे हैं। और हाँ, एक और बात, तो adrenal cortex से तीन हार्मोन रिलीज हो रहे हैं ना, ये तीनों, अच्छा ये तीन बेसिकली तीन हार्मोन सिर्फ नहीं है, हार्मोन्स बहुत ज़्यादा होते हैं बट तीन तरह के होते हैं। एक आता है मिनरलोकॉर्टिकॉइड, और मिनरलोकॉर्टिकॉइड के अंदर जो आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और जितना आपको पता होना चाहिए वो है ALDOSTERONE। <clears throat> तो ALDOSTERONE मिनरलोकॉर्टिकॉइड है जो कहाँ से रिलीज़ होता है, जो हमने ग्लोमेरुलर जोन पढ़ा था, जो सबसे आउटर पार्ट होता है adrenal cortex का, वहाँ से रिलीज़ होता है आपका ALDOSTERONE। ALDOSTERONE मिनरलोकॉर्टिकॉइड है, तो इसका काम क्या होगा, मिनरल्स को कंट्रोल करना। अब मिनरल्स कौन से, जो सोडियम वगैरह है, तो यानी कि ALDOSTERONE सोडियम वगैरह को मेंटेन करता है। अब कैसे मेंटेन करता है, ALDOSTERONE बेसिकली एक्ट करता है आपकी किडनी के ऊपर और किडनी के जरिए मिनरल बैलेंस को कंट्रोल करता है। और ये अब सवाल पैदा होता है ALDOSTERONE कब सिक्रीट होता है, कब रिलीज होता है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है। देखो, जो आपका ब्लड प्रेशर होता है ना, ये दो चीज़ें इसको मेंटेन करती हैं। या तो आपकी आर्टरी ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट कर जाए, यानी कि आप यूँ समझो कि अगर एक बहुत बड़ा पाइप था, उसके अंदर से पानी जा रहा था, आप उस पाइप का ल्यूमेन जो आपकी जो वो जगह होती है जहाँ से पानी ने गुजरना है उसको पतला कर दो तो पानी ज़्यादा प्रेशर से आता है। सेम इसी तरह आपकी ब्लड वेसल जो हैं उनको पतला कर दो तो ब्लड प्रेशर, अ, बढ़ जाता है। यानी कि ब्लड प्रेशर बढ़ाने का एक तरीका क्या हो गया कि आप ब्लड वेसल को पतला कर दो, इसको कहते हैं रेजिस्टेंस बढ़ा देना। तो ब्लड वेसल पतली हो जाएंगी तो प्रेशर बढ़ जाएगा। ब्लड प्रेशर को बढ़ाने का एक और काम है कि आप उसको, आप अपने ब्लड वेसल को छोटा ना करो, आप उन ब्लड वेसल के अंदर जो ब्लड वगैरह है या जो प्लाज्मा है या जो वॉल्यूम है आपकी बॉडी का, ब्लड वॉल्यूम जिसको कहते हैं, वो बढ़ा दो। तो अगर वॉल्यूम बढ़ा दोगे तो क्या होगा, आर्टरी तो उतनी ही है बट उन आर्टरी के ऊपर ज़्यादा प्रेशर लगेगा, तो हम कह सकते हैं कि हाँ, अ, वॉल्यूम ज़्यादा करने की वजह से भी ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा। तो ब्लड प्रेशर बढ़ाने के दो तरीके हैं, एक है तो आप अपनी आर्टरीज़ को कॉन्ट्रैक्ट कर दो, ठीक है, आर्टरी को कॉन्ट्रैक्ट करना यानी कि कॉन्स्ट्रिक्ट करना, और दूसरा काम है आप वॉल्यूम बढ़ा दो, वॉल्यूम बढ़ा दो या आर्टरीज़ को क्या कर दो, कॉन्ट्रैक्ट कर दो। अब होता क्या है, इमेजिन करते हैं आपकी बॉडी में कमी हो गई है पानी की, आप डिहाइड्रेटेड हो या किसी का एक्सीडेंट हुआ है, बहुत ज़्यादा खून बह गया है। अब खून बह गया यानी कि उसकी बॉडी का ओवरऑल वॉल्यूम ही कम हो जाएगा, ब्लड भी कम, पानी भी कम, मिनरल्स भी कम। किसी का एक्सीडेंट हुआ है, बहुत ज़्यादा लॉस हो गया ब्लड का। आपने देखा होगा कि जो एक्सीडेंट के बाद सिर्फ और सिर्फ खून नहीं लगाया जाता बंदे को, सिर्फ और सिर्फ ब्लड नहीं दिया जाता, साथ में कुछ अलग सॉल्यूशंस भी होते हैं जिसको हम ग्लूकोज के सॉल्यूशन कह सकते हैं, रिंगर सॉल्यूशंस होते हैं जो अक्सर लगाए जाते हैं, वो ड्रिप्स लग रही होती हैं। क्यों लग रही होती हैं? अरे उसका तो ब्लड लॉस हुआ है तो सिर्फ और सिर्फ ब्लड लगाना चाहिए, हम एक्स्ट्रा दूसरा वॉल्यूम क्यों लगा रहे होते हैं? बिकॉज सबसे जो पहला काम होता है जो आपको करना होता है, उस ऐसा बंदा जिसका एक्सीडेंट हुआ है और बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस हो गया है, हमें सबसे पहले उसका ब्लड प्रेशर मेंटेन करना होता है। अगर ब्लड प्रेशर मेंटेन नहीं करेंगे फ़ौरन से डेथ हो जाती है।
ठीक है, तो सबसे पहले आपने उसका ब्लड प्रेशर मेंटेन करना होता है। और ब्लड प्रेशर मेंटेन करने के लिए क्या करोगे, सबसे पहले हम उसका ब्लड वॉल्यूम बढ़ाते हैं, उसको रिंगर्स यानी डिफरेंट तरह की ड्रिप्स लगाई जाती हैं जो सिर्फ ब्लड वाली नहीं होती, ब्लड के अलावा भी होती हैं, ताकि किसी तरह से उसकी बॉडी का वॉल्यूम बढ़ जाए। ठीक है, तो ये काम होगा। एक्सीडेंट हो गया या फिर डिहाइड्रेशन है, किसी वजह से वॉल्यूम बॉडी का कम हो गया है, या फिर आप इसको इस तरह भी समझ लें कि वॉल्यूम कम इस तरह हुआ है कि आपकी बेसिकली कि अगर किसी को डायरिया हुआ और उसकी बॉडी में जो सोडियम वगैरह है, डिफरेंट आपके जो मिनरल्स हैं वो कम हो गए। और हमने पढ़ा है इसको होम्योस्टेसिस के अंदर कि अगर आपकी बॉडी में सोडियम कम होगा तो जिस जैसे ही सोडियम जा रहा होगा, यूरिन से पास आउट हो रहा होगा, वो क्या करेगा, साथ में पानी को भी ले जाएगा। तो सोडियम यानी मिनरल्स का जाना ऑब्वियसली साथ में पानी को भी कम कर देता है, यानी कि वॉल्यूम को भी कर देता है। तो मिनरल्स गए तो पानी गया, पानी गया तो वॉल्यूम कम हुआ, वॉल्यूम कम हुआ तो बीपी कम हुआ। तो बीपी दो तरह से कम हो रहा है, या तो आपके मिनरल्स चले गए हैं या फिर आपकी बॉडी का ब्लड लॉस हो गया है। तो हम इमेजिन करते हैं कि हमारी बॉडी के मिनरल्स चले गए हैं और साथ में मिनरल्स गए हैं तो वॉल्यूम भी कम हो गया है। अब हमने क्या करना है, सबसे पहला काम है बॉडी को कि बॉडी क्या करती है, बॉडी कहती है कि मुझे अपना ब्लड प्रेशर नॉर्मल करना है। उसके लिए ज़रूरी है कि बॉडी में आप सिर्फ पानी पियोगे तो पानी निकल जाएगा, तो आप उस सोडियम आयन, क्लोराइड आयन, उनको भी नॉर्मल करो। तो वो कैसे नॉर्मल होंगे? वो ऐसे नॉर्मल होते हैं कि सबसे पहले जैसे ही आपकी बॉडी में कमी होती है, बीपी कम हो जाता है, ब्लड प्रेशर कम हो जाता है, तो सबसे पहले आपकी किडनी से रिलीज़ होता है एक हार्मोन जिसको हम कहते हैं रेनिन। किडनी क्या रिलीज़ करता है? रेनिन करता है। मैं इसको स्टेप वाइज बता रहा हूँ। सबसे पहले आपकी बॉडी में ब्लड वॉल्यूम कम हुआ या सोडियम वगैरह या डिफरेंट आयंस कम हुए, तो ऑब्वियसली जब आयंस कम होंगे तो वॉल्यूम ही कम हो जाएगा। जब वॉल्यूम कम हुआ तो किडनी से क्या रिलीज़ होता है? रेनिन। तो रेनिन रिलीज़ होता है, ये जाता है, ठीक है, रेनिन रिलीज़ हो गया, रेनिन जाएगा और रेनिन बेसिकली यहाँ पर आपके ब्लड में ढूंढता है कुछ प्लाज्मा प्रोटीन को, प्लाज्मा प्रोटीन्स। रेनिन कहाँ से रिलीज़ हो रहा है? रेनिन रिलीज़ हो रहा है आपकी किडनी के इन नेफ्रॉन से, ठीक है। जब रेनिन रिलीज़ हो जाएगा वो जाएगा और आपके ब्लड के अंदर ढूंढेगा किसको? प्लाज्मा प्रोटीन को। कौन सा प्लाज्मा प्रोटीन? उसको कहते हैं एंजियोटेंसिन वन, बल्कि नहीं, एंजियोटेंस एंजियोटेंसिनोजिन, एंजियोटेंसिनोजिन। तो एंजियोटेंसिनोजिन के ऊपर रेनिन काम करता है। रेनिन आएगा और एंजियोटेंसिनोजिन के ऊपर काम करेगा। जब रेनिन एंजियोटेंसिनोजिन के ऊपर काम करेगा वो इसको कन्वर्ट कर देगा किसमें? एंजियोटेंसिन वन में।
तो रेनिन आया, कब आया रेनिन? जब आपकी बॉडी में ब्लड वॉल्यूम कम था और डिफरेंट मिनरल्स कम थे, जिसकी वजह से बीपी कम हो गया था। ब्लड प्रेशर लो है, ब्लड वॉल्यूम लो है, रेनिन रिलीज हुआ आपकी किडनी से, वो गया और उसने ब्लड के अंदर <coughs> जो एंजियोटेंसिनोजिन मौजूद था, जो बेसिकली एक प्लाज्मा प्रोटीन है, उसको कन्वर्ट कर दिया एंजियोटेंसिन वन में। अब ये एंजियोटेंसिन वन जाता है आपके लंग के अंदर, और लंग के अंदर एक एंजाइम मौजूद होता है, उसको कहते हैं ACE, angiotensin converting enzyme. Angiotensinogen जो था, जो हम जेन वाला था, एंजियोटेंसिनोजिन, एंजियोटेंसिनोजिन को किसने चेंज किया? रेनिन ने। रेनिन ने एंजियोटेंसिनोजिन को एंजियोटेंसिन वन में चेंज कर दिया। अब ये एंजियोटेंसिन वन ब्लड के जरिए जाएगा लंग्स के अंदर। लंग्स के में एंजियोटेंसिन वन के ऊपर कौन काम करेगा? एस, जिसको कहते हैं एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम। ये एंजियोटेंसिन वन को चेंज कर देता है एंजियोटेंसिन टू में। ये जो एंजियोटेंसिन टू है ये दो काम करता है। एंजियोटेंसिन दो काम करता है, याद रखना आपको दो काम, आपकी बॉडी को ब्लड वॉल्यूम कम हो गया है, बीपी कम हो गया है, आयंस भी कम है, मिनरल्स आयन भी कम है और प्रेशर भी कम है, तो दोनों काम करवाने हैं। तो जो एंजियोटेंसिन टू है ये दो काम करता है। सबसे पहले बीपी को बढ़ाने के लिए जो आपकी बॉडी की आर्टरीज होती हैं उनको क्या करता है, ये कॉन्ट्रैक्ट कर देता है। तो एंजियोटेंसिन टू जो होता है वो क्या करता है, वेजो कंस्ट्रिक्शन कराता है। एंजियोटेंसिन टू वेजो कंस्ट्रिक्शन कराता है। और मैंने कहा अगर आर्टरीज कॉन्ट्रैक्ट कर जाएंगी, चाहे वॉल्यूम कम ही है ब्लड, बट उनकी वजह से ब्लड प्रेशर बढ़ जाएगा। तो ये भी हो गया कि एंजियोटेंसिन टू क्या काम करता है, ब्लड प्रेशर को मेंटेन करने के लिए वेजो कंस्ट्रिक्शन कराता है, आपकी आर्टरीज को कॉन्ट्रैक्ट कर देता है। सिर्फ ये काम नहीं करता। जो एंजियोटेंसिन टू है ये किस तरह बना है आप इसको रिपीट करके देख लेना कि जो एंजियोटेंसिन टू बन चुका है अब ये जाता है और जो adrenal cortex था आपका उसके ऊपर एक्ट करता है, और adrenal cortex के ख़ास तौर पे जो आउटर जोन था ग्लोमेरुलर जोन उसके ऊपर एक्ट करता है और ग्लोमेरुलर जोन से ALDOSTERONE की सिक्रीशन करवा देता है। तो ALDOSTERONE की सिक्रीशन किस तरह हुई है? बॉडी में ब्लड प्रेशर कम था, मिनरल्स आयंस कम थे, रेनिन रिलीज हुआ, रेनिन सारा गया, रेनिन ने एंजियोटेंसिनोजिन को चेंज किया एंजियोटेंसिन वन में, एंजियोटेंसिन वन गया लंग्स के अंदर, लंग्स के अंदर एंजियोटेंसिन वन को चेंज किया एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम ने एंजियोटेंसिन, एंजियोटेंसिन टू में। याद रखना एंजियोटेंसिनोजिन एक ही दफ़ा होता है जिसको रेनिन चेंज कर देता है, उसके बाद सारे एंजियोटेंसिन आते हैं। तो एंजियोटेंसिन वन को एंजियोटेंसिन टू में जो चेंज करता है वो होता है एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम। फिर ये जो है जाते हैं adrenal gland के adrenal cortex वाले पार्ट पे, और एंजियोटेंसिन टू दो काम करता है, बीपी बढ़ाता है किसके जरिए, आर्टरीज को कॉन्ट्रैक्ट करा के, और दूसरा काम क्या करता है, एंजियोटेंसिन टू एक्ट करता है आपके CORTEX के ऊपर, और कहाँ वहाँ पर CORTEX का जो आउटर जोन है, जो ग्लोमेरुलर जोन है, वहाँ से ALDOSTERONE को रिलीज़ कराता है। अब ALDOSTERONE जो रिलीज़ हो गया है वो ALDOSTERONE आएगा और जहाँ से रेनिन रिलीज़ हुआ था ना, यानी किडनी से वापस वहाँ आ जाएगा। तो वापस वहाँ आ जाएगा तो किडनी के जो ट्यूब्यूल्स होती हैं, हम किडनी के ये जो हम बहुत डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं होम्योस्टेसिस के अंदर, और वहाँ पर मैंने हल्का सा बताया भी था कि ALDOSTERONE का काम होता है वाटर को रिटेन करना। और कैसे करता था? बेसिकली ALDOSTERONE क्या करेगा, सोडियम आयन को रिटेन करेगा। जब सोडियम आयन ज़्यादा रिटेन होंगे तो सोडियम अपने साथ क्या लेके आएगा वापस बॉडी में, पानी, ब्लड, बल्कि पानी लेके आएगा नॉर्मली। तो ALDOSTERONE रिलीज़ हुआ और ALDOSTERONE ने क्या किया, आपकी बॉडी में किडनी के ज़रिए सोडियम को रिटेन कर लिया, मिनरल रिटेन हो गया। जब मिनरल रिटेन हो गया तो मसला ही हमारा मिनरल्स का था, मिनरल रिटेन हुआ, ब्लड भी आ, साथ में जो वाटर है वो भी रिटेन रिटेन हो गया। जब वाटर रिटेन हो गया तो पहले पहले ब्लड प्रेशर भी कम था, तो आर्टरीज के कॉन्ट्रैक्ट होने की वजह से, सोडियम के रिटेन होकर पानी के भी रुकने की वजह से बीपी दोबारा नॉर्मल हो जाएगा। मैं एक एक्स्ट्रा बात बता दूं, हम अक्सर देखते हैं कि कुछ बीपी के मरीज़ होते हैं, उनको जितनी भी टैबलेट्स दी जाती हैं mostly they are based on ACE inhibitors. ACE inhibitor कहते हैं उसको। एस इनहिबिटर क्यों दे रहे हो? बीपी के मरीज़ को हम एस इनहिबिटर देते हैं, और क्यों देते हैं? ताकि हम जो एस एंजाइम है हमारा, एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम, इसको इनहिबिट कर दें, रोक दें। अब अगर एस को हमने इनहिबिट कर दिया है तो अब क्या होगा, जो एंजियोटेंसिन वन है क्या एंजियोटेंसिन टू में चेंज होगा? ऑब्वियसली नहीं। अब जब एंजियोटेंसिन टू नहीं बनेगा तो क्या वो आर्टरीज को कॉन्ट्रैक्ट कराएगा? नहीं। अगर आर्टरीज को कॉन्ट्रैक्ट नहीं कराएगा तो एंजियोटेंसिन टू ADRENAL GLAND के ऊपर जाकर ALDOSTERONE भी सिक्रीट नहीं करवाएगा। तो दोनों ज़रिए, एक तो ब्लड वॉल्यूम भी यानी कि पानी भी कम रिटेन होगा आपकी बॉडी में, सोडियम भी कम रिटेन होगा, और साथ साथ बीपी आर्टरीज के कॉन्ट्रैक्ट ना होने की वजह से नॉर्मल हो जाएगा, मेंटेन हो जाएगा। तो ये एक, इसको कह सकते हो क्लिनिकल है। फार्माकोलॉजी के अंदर हम एस इनहिबिटर दिए जाते हैं बीपी के मरीज़ को, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और ये mdcat में पूछ भी लेते हैं। एस इनहिबिटर देते हैं ताकि जो हमारा एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम एंजियोटेंसिन वन को एंजियोटेंसिन टू में चेंज कर रहा था, ये काम ना करे, ठीक है। तो हमने ALDOSTERONE और उसकी फंक्शन को डिटेल में डिस्कस किया है। अब हम डिस्कस करते हैं, यानी हमारा जो आउटर जोन था ग्लोमेरुलर जोन, वो तो हो गया। अब हमारे पास दो जोन रहते हैं, उसके अंदर वाला zone that is zona fasciculata. तो जोना फैसिकुलेटा है, ये रिलीज करता है CORTISOL। CORTISOL CORTISOL को हम कहते हैं ग्लूकोकॉर्टिकॉइड। तो zona fasciculata of adrenal gland का रिलीज करता है CORTISOL। CORTISOL को हम ग्लूकोकॉर्टिकॉइड कहते हैं। ग्लूकोकॉर्टिकॉइड का मतलब है CORTISOL वो सारे काम करेगा कि आपकी बॉडी में ग्लूकोज ज़्यादा हो जाए। तो सारे काम कैसे करता है? सबसे पहले आपकी बॉडी के प्रोटीन्स को ये तोड़ता है। CORTISOL क्या करता है? आपकी बॉडी के प्रोटीन्स को तोड़ता है, ख़ास तौर पे आपकी बॉडी के मसल्स के प्रोटीन को तोड़ता है। मसल्स के प्रोटीन टूटते हैं, अमाइनो एसिड बनाते हैं। और हमारी बॉडी में ऐसे एंजाइम मौजूद हैं, आपने क्रेब्स साइकिल वगैरह पढ़ी होगी, ठीक है, कि जो अमाइनो एसिड होते हैं, हम अमाइनो एसिड को यूज़ करके हम अमाइनो एसिड को यूज़ करके बेसिकली ग्लूकोज बना सकते हैं। तो मैंने कहा भी CORTISOL क्या है, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड है, वो हर काम करेगा जिससे बॉडी में ग्लूकोज बढ़ जाए। तो जो पहला काम है वो कहला वो कहलाता है बेसिकली ग्लूकोनियोजेनेसिस। ग्लूको नियो का मतलब हो, होता है नए तरीके से बनाना, ग्लूकोज को नए तरीके से बनाना। तो ग्लूकोनियोजेनेसिस एक ऐसा प्रोसेस है जो CORTISOL भी करवाता है। उस इसमें होता क्या है, बेसिकली हम नॉर्मली जो ग्लूकोज बनवाते हैं वो ग्लाइकोजन को तोड़ के बनाते हैं ना, यहाँ पर हम जो ग्लूकोज को बनाएंगे वो ग्लाइकोजन से नहीं बनाएंगे, हम प्रोटीन्स को तोड़ के अमाइनो एसिड से बनवाएंगे, हम लिपिड्स को तोड़ के फैट से बनवाएंगे, ठीक है। यानी ग्लूकोज को बनाना विदाउट यूजिंग कार्बोहाइड्रेट वाली चीज़ें ग्लूकोनियोजेनेसिस कहलाता है, और CORTISOL ग्लूकोनियोजेनेसिस करा, करवाता है। तो आपने याद रखना है कि जो CORTISOL है वो क्या काम करवा रहा है, ग्लूकोनियोजेनेसिस करवा रहा है, ताकि आपकी बॉडी में ब्लड ग्लूकोज लेवल ज़्यादा हो जाए। अच्छा, अब सवाल पैदा होता है, CORTISOL, हमने ALDOSTERONE को रिलीज़ को देखा कि ALDOSTERONE उस वक्त रिलीज़ होता है या तो बीपी कम हो या फिर आपकी बॉडी में मिनरल्स कम है। जब मिनरल्स कम होंगे, सोडियम आयन ख़ास तौर पर याद रखना है, जब आपकी बॉडी में सोडियम आयन कम होता है तब ALDOSTERONE रिलीज़ होता है।